हिमाचल प्रदेश के Mandi जिला से बल्ह थाना के तहत पड़ने वाली ग्राम पंचायत केहड़ के चवाड़ी गांव की रक्षा देवी पिछले तीन दिन से अपने बच्चे सहित लापता हो गई है। परिजनों की शिकायत के आधार पर पुलिस ने गुमशुदगी का मामला दर्ज कर लिया है। महिला का अब तक कोई सुराग हाथ नहीं लग पाया। जानकारी ये मिल रही है कि लापता महिला के देवर बालक राम ने पुलिस को दी गई शिकायत में बताया कि उनकी 30 साल की भाभी रक्षा देवी 12 जनवरी को अपने मायके सुंदरनगर जा रही थी। उसके पति ने उसे नलसर तक छोड़ा और घर लौट आया। जब शाम के समय उसने मायके में फ़ोन घुमाया तो उन्होंने बताया कि वो मायके नहीं पहुंची है। उन्होंने ये भी बताया कि तीन दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनका कोई सुराग हाथ नहीं लग पाया। उन्होंने कहा कि उनके साथ उनका 11 साल का बेटा भी साथ गया था। थाना प्रभारी बल्ह कमलेश कुमार ने बताया कि पुलिस ने शिकायत मिलने पर गुमशुदगी का मामला दर्ज कर लिया है। मामले की जांच की जा रही है।